छात्र BSc BCom 2nd year में है, याद रखना जो भी छात्र BCom 2nd year में है उनके लिए हम लेके आए हैं Public Finance का जो पेपर है आपका, उसमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप देख रहे हैं ये किसी टाइप से भी पूछ सकता है एग्जामर आपसे। देखो टाइप कई हो सकते हैं इसके, एक तो ये हो सकता है कि आपसे राजस्व के बारे में पूछेगा, राजस्व क्या होता है, ये आपसे पूछेगा। जो सामाजिक वित्त होता है, सामाजिक वित्त को लोक वित्त भी बोलते हैं या फिर राजस्व भी बोलते हैं, से आप क्या समझते हैं, इसके महत्व, इनके क्षेत्र की विवेचना कीजिए। आपसे इस तरीके से पूछेगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपसे पूछेगा किसी देश की जो राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था है उसके राजस्व का स्थान क्या है, उसकी व्याख्या करो। राजस्व के बारे में आपसे पूछेगा, वित्त आयोग पूछ सकता है, ठीक है, सामाजिक आयोग, लोक आयोग पूछ सकता है। तो आप इस क्वेश्चन का सिंपल तरीके से जो आंसर देंगे, करने का जो तरीका होगा, ये आपसे एक कथन इस प्रकार से पूछता है कि वर्तमान समय में राजस्व के अध्ययन का महत्व आर्थिक विश्लेषण के रूप में बढ़ता जा रहा है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। मतलब कि राजस्व के ही बारे में आपको लिखना है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है, मैं आपसे बोल रहा हूं ये क्वेश्चन लॉन्ग आएगा और 100% आपके एग्जाम में आएगा। और जब भी ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप किस तरीके से इस क्वेश्चन को करते हैं, करने का तरीका भी तो होगा ना कोई। तो मैं आपको वो तरीका बता रहा हूं जो आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से आप समझेंगे, समझ रहे हो। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे। कोई भी इशू आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मैंने 2022 में आने वाले क्वेश्चन दे रखे हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा बीए बीएससी बीकॉम के लिए, ठीक है। आप जाके अपनी वीडियो देख सकते हैं 2022 में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन है, और मैं उन क्वेश्चनों के आंसर भी आपको यहाँ करा रहा हूँ। तो आपने हमारे इस नोट्स को आप लेना चाहते हैं तो आप इस नोट्स का भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले लिस्ट पर, Play Store पर भी हमने ऐप बनाकर अपलोड कर रखा है, आप वहां जाके भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। या फिर आप अपना ऑफिशियल खुद का PDF आप लेना चाहते हैं कि मैं किसी भी कैफे पे जाकर निकलवा लूं उस नोट्स को, तो भी आप ले पाएंगे। उसका भी लिंक हमने नोट्स का ले रखा है, तो वो वहां से जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। समझ रहे हो ना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेटा, पहली बार चैनल पे आए हैं, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। को अब क्या करना है, कभी भी ऐसा आ रहा है तो, तो यहां बोला गया है, देखो राजस्व और सामाजिक वित्त या फिर लोक वित्त या आशय या फिर परिभाषा, आपको परिभाषा बताना है। जैसे हम Public Finance बोलते हैं, लोक वित्त भी बोल सकते हैं, सामाजिक वित्त भी बोल सकते हैं, इसे राजस्व भी बोलते हैं, ठीक है, समा तो Public Finance को। अब यहाँ देखो क्या बोला गया है, देखो यहाँ बोला गया है सिंपल तरीके से लिखना है, जो मैं आपको बता रहा हूँ वही तरीका अपनाना, बाकी कुछ नहीं करना। जिसमें जितना छुड़वाने का होगा लाइनिंग ना, मतलब जितना बीच में से कटिंग करना है वो कटिंग कर दूंगा, और आपको क्या क्या पढ़ना है वो आपको ध्यान देना है बस। यहाँ बोला गया है राजस्व शब्द राजन और स्व दो शब्दों से की संधि से या दो शब्दों के मिलकर बना है, जिसका आशय है कि राजा का धन। कितना होता है राजस्व का अध्ययन क्या होता है, मतलब राजस्व का जो अर्थ होता है, जो सिंपल अर्थ कह सकते हैं, उसे कहते हैं राजा का धन। यहां बोला गया है राजस्व के अनुसार, राजस्व के दूसरे परिभाषा, जो परिभाषी कह सकते हैं, जो पर्यायवाची होगा, जो पर्यायवाची शब्द कह सकते हैं, दूसरा राजस्व का एक अर्थ क्या होता है, ठीक है, शब्द वो है सामाजिक वित्त का आशय होता है सार्वजनिक अथवा जनता के प्रतिनिधित्व करने वाला विभाग के वित्तीय जो क्रियाकलाप होती है उसके बारे में, उसका अर्थ होता है सामाजिक वित्त का अर्थ क्या होता है, मतलब कहता है जो सामाजिक वित्त का अर्थ होता है सामाजिक या फिर कह सकते हैं जनता के प्रतिनिधित्व करने वाले विभाग के वित्तीय क्रियाकलाप के बारे में क्या बोलता है, ये दूसरे भाषा में पर्यायवाची बोल सकते हैं, राजस्व का या पब्लिक फाइनेंस का बोल सकते हैं। अब इसकी विभिन्न परिभाषा यहाँ दे रखी है। अब आपको देखो मैंने सिंपल तरीके से यहाँ क्या करना है, आपको क्या करना है, ये सब कुछ नहीं लिखना है। देखो ये किताब में तो बहुत कुछ लिखा होता है, लेकिन हमें शॉर्ट में क्या करना है, शॉर्ट में दोस्तों आपको सिर्फ इतना करना है, ध्यान से देखेंगे आप सभी लोग जो मैं बता रहा हूँ ध्यान से देख लेना। यहां से पढ़ेंगे कि राजस्व शब्द राजन और स्व दो शब्द की संधि से बना है या दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है राजा का धन। बस आप इतना लिखेंगे और यहां से लिखने के बाद में आप सिंपली यहां लिखेंगे इसकी प्रमुख परिभाषाएं निम्न प्रकार की हैं। बस ये सब कुछ छोड़ देंगे जो आपको अंडरलाइन पीले कलर से दिखा रहा हूं, बस ये कर रहे हैं, क्योंकि देखो आपको सब कुछ याद करोगे तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, आप सब कुछ याद नहीं कर पाओगे। सिर्फ वो चीज हमें देखना है जो इंपोर्टेंट है इसमें, ठीक है। तो हमें उसके बाद में क्या है, आपको पता है एक थे, देखो थे यहाँ थे फिल्डेल जो कह सकते हैं सराज थे, उनके अनुसार क्या, फिल्डेल सराज के अनुसार उन्होंने एक परिभाषा दी। फर्स्ट परिभाषा ये डालेंगे, उन्होंने दिया रे राजस्व लोक सत्ता, जो लोक सत्ता होती है, लोक सत्ताओं जिसे कह सकते हैं, द्वारा कोषों के व्यय करने एवं प्राप्त करने के सिद्धांतों का अध्ययन करता है, या अध्ययन है या फिर अध्ययन होता है, उसमें कुछ भी कह सकते हैं। तो यहां बोला गया है जो फिडले थे, फिडले स्वराज के अनुसार क्या था, उन्होंने ये परिभाषा दिया कि जो राजस्व होता है वो ले लोक सत्ता है, उसके द्वारा कोषों के व्यय, मतलब कोष में जो खर्च हुआ है, ठीक है, और साथ ही साथ प्राप्त होने वाले जो प्राप्त हुआ है उसके सिद्धांतों का अध्ययन करता है, ठीक है। तो उसमें सिद्धांत जो सिद्धांत है उनके अध्ययन के बारे में पूरा अध्ययन करता है, वही उसमें सब कुछ लिखा हुआ है, अध्याय है, ये कह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो डाल्टन थे, डाल्टन के अनुसार क्या हुआ, डाल्टन ने सिंपल बताया कि राजस्व का संबंध लोक सत्ता के आय और व्यय से है। उन्होंने कहा जो राजस्व में मतलब जो खर्च होता है, जो आय होती है, कमाई होती है, उनसे रिलेटेड है। और उन्होंने कहा है तथा एक दूसरे के साथ समायोजन से है, एक दूसरे के साथ मतलब व्यय करना और आय करना, मतलब कमाना और खर्च करना, उनके अंतर्गत होता है, ये डाल्टन के अनुसार गया। इनमें देखो दो ही आप लिख दोगे तो भी बहुत हो जाएगा, कोई जरूरत नहीं है तीसरे का लिख देना, एंडम सेल को छोड़ देना। अब आपको क्या करना है, यहां से लिखो उपरोक्त परिभाषा, आपको दो परिभाषा लिख देनी है इन दो की। उसके बाद लिखेंगे उपरोक्त परिभाषा से स्पष्ट है कि लोक वित्त का आशय न केवल सरकारी आय और व्यय तक सीमित है, मतलब कि ना तो सरकारी आय से संबंधित है और ना ही खर्च मतलब कि व्यय से संबंधित है, वरन ये संपूर्ण देश की वित्तीय व्यवस्था, ठीक है, सम, तथा संबंधित जो कह सकते हैं प्रशासनीय एवं अन्य जो समस्याएं हैं उनके अध्ययन करता है, उनके क्या है अध्ययन करता है। तो वही बोला गया है, ये सिंपल तरीके से आप ये लिखेंगे कि ऊपर दोनों परिभाषाओं से ये स्पष्ट होता है कि लोक वित्त का आशय, मतलब लोक वित्त या फिर जिसे हम राजस्व कहते हैं, इसका मुख्य आशय क्या होता है, मुख्य अर्थ क्या होता है, ना केवल सरकारी आय या फिर व्यय से सीमित है, मतलब कि ना तो खर्च, मतलब सरकारी जो खर्च हो रहा है और जो आय कमाई जा रही है, सरकारी कमाई है, उस तक सीमित नहीं है, वरन ये संपूर्ण देश की जो वित्तीय व्यवस्था है, जो पूरे देश में हमारी वित्तीय व्यवस्था हुई है, तथा संबंधित प्रकाशन जो कह सकते हैं जो प्रशासनीय एवं अन्य जो समस्याएं हैं उनके अध्ययन तक जाता है। ये सारे यहाँ राजस्व के अंतर्गत आते हैं, जो भी खर्च हो रहा है पूरे देश में वित्तीय व्यवस्था के बारे में, संबंधित प्रशासनीय आवेदन समस्याओं के बारे में, उनके बारे में पूरा यहाँ एक्सप्लेन करता है, मतलब कि अध्ययन करता है। ठीक है, यहां तक हमारा क्लियर हो गया। अब देखो जो पीला अंडरलाइन करो भाई, आपको तैयार करना, बाकी कुछ नहीं करना। उसके बाद में नीचे हेडिंग डालेंगे, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में राजस्व की भूमिका और उनके महत्व, उनकी आवश्यकता। महत्व के बारे में, मतलब महत्व क्या है, राजस्व की भूमिका क्या है, उसके महत्व क्या है। अब हम यहां से पढ़ना स्टार्ट करेंगे और जो छुड़वाने का होगा मैं आपको छुड़वा दूंगा। ठीक है, तो पहले पढ़ो, यहां से स्टार्ट करो। यहाँ कह रहा है आधुनिक समय में, देखो आधुनिक समय में प्रत्येक राज्य का वह प्रमुख उद्देश्य होता है, मतलब कि प्रत्येक समय, ठीक है, अब प्रत्येक समय में क्या होता है कि प्रत्येक समय में प्रत्येक राज्य का कह सकते हैं कि आधुनिक समय में प्रत्येक राज्य का यह प्रमुख उद्देश्य होता है, मतलब हर राज्य का ये उद्देश्य, ऐसे लिखना, प्रत्येक राज्य का ये प्रमुख उद्देश्य होता है कि कल्याणकारी क्रियाएं संचालित करें। मतलब क्या है, जो कल्याण है, कल्याणकारी मतलब लोगों को जिससे कल्याण हो वो क्रियाएं संचालित करें। और वर्तमान में देखो, वर्तमान में राज्यों की क्रियाओं का क्षेत्र बहुत ही बढ़ गया है, जैसे शिक्षा व्यवस्था करना। ठीक है, अब देखो इसमें बहुत सारी अब एक्स्ट्रा हो गई है, जैसे कि शिक्षा व्यवस्था करना, चिकित्सा और चिकित्सा के साधन, ठीक है, जुटाना, और साथ ही साथ सुरक्षा की व्यवस्था करना, परिवहन के साधनों का विकास करना, अर्थव्यवस्था में सुधार करके उनके कह सकते हैं बेकारी को, बेकारी को दूर करना, ठीक है, उनकी जो बेकारियां हैं उनको दूर करना, और साथ ही आर्थिक विकास हेतु नियोजन का सहारा लिया जाना, लिया जाता है। तो यहाँ बोला गया है तो आर्थिक विकास हेतु नियोजन का सहारा लिया जाता है। और यहाँ बोला गया है देश एवं जनहित में राज्य व्यवस्था एवं उद्योगों का संचालन करते हैं। तो यहाँ बोला गया है जो देश और जनहित है उनमें राज्य व्यवस्था एवं उद्योगों का संचालन करते हैं, और इन सभी कार्यों को संपन्न कराने के लिए धन की आवश्यकता पड़ती है। और इन सभी को क्या होता है, धन की आवश्यकता पड़ती है। जो भी यार काम करोगे, देखो शिक्षा बनाओगे, हॉस्पिटल बनाओगे, सरकारी धन की आवश्यकता पड़ेगी ना, सुरक्षा किसी की करनी है, पुलिस की वैकेंसी करनी है, तो उनको भी तो वही धन की आवश्यकता पड़ेगी। तो वही बोला गया है धन की पूर्ति के लिए विभिन्न स्रोतों की खोज की जाती है। इन प्रकार के राजस्व का महत्व अब बहुत ही बढ़ गया है। तो ऐसे जो है, जो मतलब धन की पूर्ति हो वहां से, तो उनको स्रोतों की खोज की जाती है, और इस प्रकार के राजस्व के बहुत बहुत बढ़ गया है उनका महत्व। और साथ ही साथ बोला गया है, अब यहाँ वो राजस्व का बहुत अधिक महत्व हो गया है। और यहाँ बोला गया है कि जो अर्थशास्त्री होते हैं उनकी पुराना, जो पुराना विचार क्या है, अर्थशास्त्री थे उनका पुराना विचार है कि राजस्व का उद्देश्य केवल राजस्व के लिए कोष एकत्र करना है।
बदल गया है। अब देखो कह रहा है एकत्र करना है, बदल गया है। यहाँ कह रहा है अब तो यह माना जाता है, पहले लोग कहते थे कि भाई राजस्व का मतलब होता है कि कोष एकत्र करना, ठीक है, पैसा इकट्ठा करना, लेकिन अब क्या हुआ, उसका अर्थ बदल गया है। अब तो माना जाता है कि राजस्व के द्वारा आर्थिक नीति के अनेक उद्देश्यों को पूरा किया जा सकता है। उदाहरण के लिए जैसे मान सकते हैं, उदाहरण के लिए कह सकते हैं कि आय प्राप्त करने की विधि से राज्य आय वितरण प्रणाली के सुधार कर सकता है, अर्थात आय की जो विषमता को कम करता है, कम कर सकता है, जो आय की विषमता है उसको कम कर सकता है राजस्व। और इसी प्रकार अपने आय, अपने व्यय एवं गरीबों को, गरीबों पर व्यय करके उनके जीवन स्तर में सुधार ला सकता है। मतलब क्या है इससे, मतलब क्या आपकी जो राजस्व व्यवस्था है वो सिंपली कह सकते हैं कि गरीबों पर व्यय करें, खर्च करके उनके जीवन में स्तर सुधार लाया जा सकता है। किसके राजस्व मतलब सरकारी जो धन आपको इकट्ठा होता है उसके द्वारा बहुत कुछ कर सकते हैं, ये बोला गया है। पहले तो केवल क्या करना, धन को इकट्ठा करना है, बस ये करना था, लेकिन अब यहाँ क्या बोला गया है, राजस्व अपनी प्रशुल्क कह सकते हैं प्रशुल्क नीति द्वारा साधनों के वितरण में सुधार लाकर, ठीक है, और यहाँ बोला गया आर्थिक विकास में संतुलन ला सकता है, ये बोला गया। साथ ही साथ बोला गया है उपरोक्त जो विवेचन है, कह सकते हैं उपरोक्त विवेचन में ये स्पष्ट हो गया, मतलब ऊपर जो बातें की गई हैं इसमें ये स्पष्ट होता है कि वर्तमान में राजस्व का महत्व बहुत अधिक बढ़ जाता है या बढ़ता जा रहा है, ठीक है, और इस बढ़ते हुए राजस्व के महत्व या फिर भूमिका या फिर आवश्यकताओं को निम्न शीर्षकों में बांटकर अच्छी प्रकार स्पष्ट किया जा सकता है। तो उनके द्वारा हम अच्छे तरीके से उसको स्पष्ट कर सकते हैं। जैसे कि बात की जाए कौन कौन से भागों में बांटा गया है, तो देखो पहला यहाँ पॉइंट दे रखा है सरकार के बढ़ते हुए कार्यों की पूर्ति में सहायक, मतलब सरकार के बढ़ते हुए जो कार्य हैं उनकी पूर्ति में सहायक है कौन, राजस्व जो पैसा धन होता है। यहाँ कह रहा है कि प्राचीन राज्य, देखो कह रहा है प्राचीन समय में राज्य का मुख्य कार्य नागरिकों की सुरक्षा करना है। मतलब प्राचीन का, प्राचीन समय में क्या था कि जो पहले प्राचीन में था राज्य की, राज्य के जो मुख्य कार्य था वो नागरिकों की सुरक्षा करना था, परंतु वर्तमान में समाजवादी, समाजवादी समाज की स्थापना के स्वप्न को सर, ठीक है, साकार करने के लिए सरकार शिक्षा की व्यवस्था, बेरोजगारी के निवारण और स्वास्थ्य एवं चिकित्सालय के साधनों का प्रतिबंध करना आदि भी कार्य करती है। तो पहले तो केवल ये था कि भाई नागरिकों को सुरक्षा करे, राजस्व जो भी राज्य है जो पैसा इकट्ठा करता है राज्य की, मतलब राज्य के नागरिक हैं उनकी सुरक्षा करें, लेकिन वर्तमान में इस समय प्रेजेंट में क्या हो रहा है कि जो समाजवादी समाज की स्थापना करना, साथ ही साथ मतलब शिक्षा अच्छी, अच्छी शिक्षा देना, बेरोजगारी को निवारण करना, स्वास्थ्य और चिकित्सालय साधनों पर प्रभाव, कह सकते हैं प्रबंध करना, तो ये मतलब जो भी है हॉस्पिटल बनाना, ये सब अब राजस्व के अंतर्गत आ जाता है।
वर्तमान में पहले केवल नागरिक को सुरक्षा करना था, यहाँ बोला गया अतः वर्तमान में सरकार के बढ़ते हुए कार्यों में राजस्व का महत्व स्वतः बढ़ता जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ देखो दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा है आर्थिक नियोजन की में सहायता सहायक। अब देखो राजस्व होता है वो आर्थिक नियोजन में सहायक होता है, कैसे होता है तो देखो वर्तमान युग नियोजन का युग है, वर्तमान युग क्या होता है, न्यू नियोजन का युग है, और आर्थिक नियोजन की सफलता बहुत कुछ राजस्व की कुशल व्यवस्था पर निर्भर करती है, क्योंकि आर्थिक नियोजन के लिए बड़ी मात्रा में वित्तीय साधनों को, ठीक है, जुटाना पड़ता है। और फिर देश कहता है, और फिर कह रहा है, और फिर देश और योजना की प्राथमिकता के अनुसार उनको विभिन्न क्षेत्र में प्रभावित करना पड़ता है। तो यहाँ देखो ये हेडिंग डालेंगे आर्थिक नियोजन के सहायक, अब ये डालेंगे। उसके बाद तीसरी हेडिंग डालेंगे हम लोग आय और संपत्ति के वितरण में विषमता को कम करने में सहायक। तो कैसे करेंगे, ये हेडिंग डालने के बाद में लिखेंगे कि आय और संपत्ति की विषमता किसी भी देश की आर्थिक व्यवस्था पर वितरित प्रभाव डालती है और वर्तमान में समाजवादी विचारधारा के विकास के साथ साथ ये अनुभव किया जा सकता है या फिर किया गया है कि समाज में आर्थिक जो विषमता अनुचित है और उसका निवा कह सकते हैं निराकरण किया जाना चाहिए और इसके निराकरण में राजस्व की महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि राज्य राजस्व जो होता है हमारे वित्त लोक आयोग होता है, इस प्रकार से कह सकते हैं, ठीक है, ये वित्त आयोग कह सकते हैं। राजस्व के माध्यम से धनी व्यक्ति से अधिक कर और निर्धनता को सामाजिक व्यय नीति से लाभान्वित करके विषमता में कमी ला आ, कमी की जा सकती है। मतलब यह बोला गया यहाँ देखो आय और संपत्ति जो अधिक धनवान है उस पर कर लगाया जाए, जो प्रॉफिट कमा रहा है उससे कर लगाकर सरकार ने, और जो गरीब है उनको थोड़ा कुछ ना साधन दे, ये क्या है आय और संपत्ति के विषमता का सहायक करता है। राजस्व के अंतर्गत आता है ये चीज, तो राजस्व के अंतर्गत आएगा। उसके बाद है पूंजी निर्माण में सहायक। राजस्व क्या होता है, पूंजी निर्माण में सहायक होता है। तो कैसे होता है, देखो किसी देश के आर्थिक विकास का मूल मूलाधार उस देश की पूंजी, ठीक है, निर्माण की गति पर निर्भर करता है। मतलब ये बोला गया है पूंजी निर्माण में सहायक कैसे होगा, तो किसी देश की जो आर्थिक विकास होता है उसका मूलाधार है उस देश की पूंजी निर्माण की गति पर निर्भर करता है और ये पूंजी निर्माण की गति कुशल एवं राजस्व नेतृत्व पर निर्भर करती है। उसके बाद में पांचवा पॉइंट डालेंगे राष्ट्रीय आय की वृद्धि में सहायक। तो राष्ट्रीय आय की वृद्धि में सहायक में हेडिंग डालने के बाद में यहाँ लिखेंगे अल्प विकसित देशों में प्रति व्यक्तियों प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय पर स्तर बहुत निम्न होता है। यहाँ बोला गया है जो अल्प विकसित जो देश होते हैं उनमें प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय का जो स्तर होता है वो बहुत निम्न होता है, मतलब बहुत नीचे होता है, बहुत कम होता है। और यहाँ बोला गया है राजस्व नीतियों में, ठीक है, यहाँ राजस्व नीतियों से राष्ट्रीय आय का स्तर बढ़ने में काफी सहायता मिलती है। उसके बाद में नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे कि आर्थिक स्थायित्व में सहायक कौन कौन से हैं। स्थायित्व में सहायक देखिए, अब यहाँ बोला है अधापि मूल्य परिवर्तन एवं स्वाभाविक प्रक्रियाएं हैं, परंतु यदि मूल्य परिवर्तन बहुत तेजी से होता है तो ये आर्थिक ये आर्थिक अस्थिरता को जन्म देता है और अर्थव्यवस्था के स्थायित्व के लिए राजस्व की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और यहाँ कह रहा है लोक आय और लोक ऋण की नीतियों के मध्य उचित समन्वय करके मूल स्तर में स्थिरता और आर्थिक स्थायित्व के उद्देश्य की प्राप्ति की जा सकती है। यहाँ नेक्स्ट पॉइंट डालेंगे, इसमें डालेंगे हम लोग आर्थिक संसाधनों के अनुकूलतम उपयोग में सहायक। तो यहाँ क्या इस डालने के बाद हेडिंग डालेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे लिखना कि यहाँ बोला गया है, आप इसको भी लिख सकते हैं, ठीक है, विकासशील राष्ट्रों को या फिर विकासशील राष्ट्रों की जो मौलिक विषमता ये है कि उसके पास आर्थिक संसाधनों का तो भंडार होता है, पर आर्थिक लक्ष्य जो लक्ष्य होते हैं की प्राप्ति के लिए साधनों का अनुकूलतम प्रयोग नहीं किया हो, प्रयोग नहीं होता है और राजस्व की नीतियों ये प्रयोग संभव बनाती है। राजस्व जो की जो नीतियां होती हैं, जो योजनाएं होती हैं, वो इस कार्य को संभव बनाती हैं। साथ ही साथ रोजगार की वृद्धि में सहायक क्या क्या होते हैं उसकी बात करेंगे। तो रोजगार में सहायक कौन कौन से हैं, तो आप इस हेडिंग को डालने के बाद में तो ये देखो यहाँ आपने जो हेडिंग रहने वाली है वो टोटल ग्यारह बारह बारह हेडिंग होगी। इसमें से आपको जो अच्छी लगती है लगभग में दस हेडिंग आपको कंप्लीट कर लेनी है, मतलब कि दस टॉपिक आपको यहाँ से क्लियर कर लेने हैं बारह में से, ठीक है। जो आपको जो अच्छा लगे, सिंपल लगे, वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है रोजगार वृद्धि में सहायक। तो रोजगार वृद्धि में सहायक लिखने के बाद में देखो बोला गया है अर्ध रोजगार एवं बेरोजगारी विकास कह सकते हैं विकासशील राष्ट्रों की प्रमुख समस्याएं हैं और राजस्व की नीति और रोजगार सुलभ कराने में सहायक सिद्धांत होती है, सिद्ध होती है। मतलब कि जो हमारे राजस्व होता है वो क्या होता है, जो बेरोजगारी है राष्ट्र है उनकी जो नीतियां होती हैं, राजस्व की नीतियां, उनको काफी हद तक जो बेरोजगार है उनको रोजगार दिलाने में सहायक होती है या फिर सहायक सिद्ध होती है। उसके बाद में यहाँ बोला गया है क्षेत्रीय क्षेत्रीय विकास को प्रोत्साहन देना, ये भी एक राजस्व का अंतर्गत आता है। जैसे यहाँ बोला गया है अविकसित एवं अल्पविकसित देशों में विभिन्न क्षेत्रों के बीच विकास की समानताएं पाई जाती हैं और सरकार इनको दूर करने के लिए न केवल उद्योग धंधों की स्थापना करती है बल्कि उनको प्रोत्साहन देती है। ये राजस्व के अंतर्गत आता है। और यहाँ पॉइंट दे रखे हैं, आप इन पॉइंटों को नोट कर लीजिए या फिर आपको जो भी नौ से दस पॉइंट बहुत होते हैं, आप जो अच्छा लगे वो कर सकते हैं, बना बना के कर सकते हैं, लेकिन आप इनको पढ़ लेंगे एक बार तो आपको सब कुछ याद हो जाएगा। तो यहाँ बोला गया देखो सरकारी उद्योगों के लिए वित्त व्यवस्था करने में सहायक। तो देखो जो सरकारी उद्योग है उनके लिए वित्त व्यवस्था जो करती है वो भी राजस्व के अंतर्गत आते हैं, वो भी राजस्व उसकी व्यवस्थापना करती है। यहाँ क्या है, प्रत्येक देश चाहे वे पूंजीवादी हो या फिर समाजवादी, उनमें कुछ सामाजिक उद्योग एवं सेवाएं होती हैं जिनमें भारी मात्रा में धन राशि की आवश्यकता पड़ती है और इसकी पूर्ति करने में राजस्व की क्रिया का महत्वपूर्ण योगदान होता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है सामाजिक क्षेत्र में उपयोगी। अब देखो सामाजिक क्षेत्र में भी उपयोगी राजस्व होता है, उसकी नीतियां होती है, कैसे होती है, तो ये कह रहा है देखो वर्तमान सरकार नागरिक की संपत्ति की रक्षा करने वाली संस्था मात्र नहीं है, वरन वह राष्ट्र की सामाजिक एवं आर्थिक जीवन की नियंत्रक भी है। समाज के कमजोर वर्गों की दशा को <coughs> ठीक है सुधार कर उन्हें समानवीय स्थान दिलवाना या फिर समाज की अन्य कुरीतियों को दूर करना या फिर समाज की शिक्षा एवं समुचित प्रचार प्रसार करना भी राजस्व के महत्वपूर्ण कार्य है। और राजस्व जब केवल समाज की आय और व्यय नीति मात्र नहीं है, वरन वह राष्ट्र की सामाजिक आकांक्षाओं की पूर्ति का एक उपकरण है। उसके बाद में हम पांच, बारहवां पॉइंट डालेंगे और यहां डालेंगे राजनीतिक क्षेत्र की उपयोगी। अब देखो राजनीतिक क्षेत्र में भी उपयोगी होता है, कैसे होता है, तो डॉक्टर जो, डॉक्टर डॉल्टन ने उनके अनुसार आपने एक परिभाषा सुनी थी ऊपर, राजस्व उन विषयों में भी है जो अर्थशास्त्र और राजनीतिक शास्त्र की सीमा रेखा पर स्थित है। तो ये उन्होंने ये परिभाषा दी और राजस्व की क्रियाओं के बारे में उन्होंने एक्सप्लेन किया कि राजस्व की जो क्रियाएं हैं, ठीक है, क्रियाओं की प्रति, प्रतिक्रिया राज, राजनीतिक क्षेत्र को भी अछूता नहीं छोड़ती है, मतलब कि राजनीतिक है उसको भी अछूता नहीं छोड़ती है, मतलब उसको छोड़ती नहीं है। और यहां बोला गया है कि देश की विदेशी आक्रमणों से सुरक्षा एवं आंतरिक शक्तियों और व्यवस्थाएं विश्व मैत्री एवं कह सकते हैं सम, जो संबंध है उनके लिए पर्याय आय और व्यय एवं उपरोक्त राजस्व नीति का अनुसरण आवश्यक है। और एक स, एक संगठित एवं अच्छी सरकार के लिए अच्छी एवं सुगठित वित्त व्यवस्था होना आवश्यक है। अब देखो उपरोक्त विशेषणों से आपसे ये स्पष्ट हो जाता है कि ऊपर जो पॉइंट है इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि विकासशील देश की अर्थव्यवस्था में राजस्व केवल सरकार की आय बढ़ाने का ही एक साधन नहीं है, वरन समाज का अधिकतम कल्याण करने या फिर आर्थिक नियोजन को सही दिशा प्रदान करने या फिर पूर्ण रोजगार स्थिति या प्रा-, प्राप्त करने और साथ ही साथ उत्पादन या फिर आय वृद्धि करने का महत्वपूर्ण उपकरण है। तो आपको ये समझ में आ गया कि स्वराज्य से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आते हैं वो आप इस तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है, <coughs> ठीक है। इस पॉइंट को आप <laughs> याद कर लीजिए या फिर हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देंगे। Thank you for watching this video, bye bye.